नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है जस्पाल सिंग और मैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वाग करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल गिल ट्रक बोडी समाना पर यह वीडियो थोड़ी सी इंफोमेशनल वीडियो है क्योंकि काफी लोग की इंक्वाइरी है कि जो गेर वॉक्स आ र और लोगेर्स साथ में यह बता दूँ जे कलच है जो 430 mm डाय का आ रहा है वो दो तरह से काम कर रहा है हाई गेर में अलग काम करेगा लोगेर में अलग काम करेगा तो पहले हम आपको एक सिंपली पैटरन बता देते हैं उसके बाद हम आपको ड्राइव करकर भी बताएंग हैं और अभी गाड़ी में जैसे सबसे पहले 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 पहला गेर डलेगा तो लोगी दिखाएगा तो यहां पर कछूवे का साइन आता है यहां पर यहींपर आपड़ी ने पहला गेर अराम से यहां पर आप पहला गेर डाल सकते हो, दूसरा डाल सकते हो, तीसरा और इसलिए चौथा चौथे के बाद अभी आपने हाई गेर पर लेकर आनी है गाड़ी तो उसके बाद आप एक बाद गाड़ी लेकर नूटल करेंगे ना तो यहाँ पर कच्चु आ रहा है, उसके बाद आपने इस साइड को यहाँ पर ऐसे करना है तो यहाँ तो हाई गेर अभी हमारे काम कर रहे है कलच है जो हमारा हाई गेर में आ चुका है तो यहाँ पर कच्चु एका साइटा वो चेंज हो गया अभी हम यहाँ पर पांचमा गेर डाल सकते है शेमा डाल सकते है सातमा डाल सकते है और आठमा डाल सकते है और यही पैटर्न हो यह हम आपको चला कर दिखाते हैं और अभी हाई गेर जही है गाड़ी में तो अभी नूटल करने में फिर से हमको एक बार यहां से ऐसे नूटल करकर लेट साइड पर लेकर जाना अगर हाई गेर पर डालने हैं तो राइट साइड पर लेकर जाना पड़ेगा तो अभी हम देखते हो गाड़ी नूटल है और लो गेर हमने डाले हुए है पहला गेर अभी हम डाल रहे हैं गाड़ यहाँ पर अभी हमने चार गेर्स यहाँ पर अभी डाल ले हैं अभी हमने फिफ्ट गेर्स डालना है जो की हाई गेर है और यहाँ पर देखते हो अभी हमने न्यूटर लिया और उसके बाद ड्रैक किया राइट साइड को और यहाँ पर फिफ्ट गेर्स हमारा हाई गेर्स आ जाल सकते हो यहां पर अभी हमने 6th gear साथ में डाल दिया है और 7th gear भी हम साथ में डाल रहे हैं और अराम से यहां पर smoothly आप gears operate कर सकते हो किसी प्रकार से लास्ट gear है यह वो आप यहां पर operate कर सकते हो यह छोटी छोटी बात है कोई बड़ी बात नहीं है कई लोगों को समझ में थोड़ी से दिक्कत आती है तो अराम से आप इसकी सहाजता से आप high gear और low gears आप जान सकते हो कैसे डालने हैं और कैसे निकालने हैं अगर आपका फिर भी कोई inquiry रह गया हो जो आपको नहीं समझाया है तो आप नीचे हमें comment section में बताएंगे तो आपको एक और next video हम आपको सा साथ में बनाकर दे देंगे अगर आपको inquiry रह चुकिया है इसके regarding में तो चलिए मिलते हैं आपको next video में नमस्का दोस्तो जै हिंद वन्दे मातरां